इस वीडियो में सॉल्व करते हैं यार इस टाइप के क्वेश्चन जिसमें पावर में x रहता है, ठीक है। तो इस टाइप के क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे, देखो क्वेश्चन नंबर फोर्टी, फाइव का power x plus one plus five का power two minus x is equal to five का पावर थ्री हो गया एक सौ पच्चीस प्लस एक, ये एक तो ये बन गया एक सौ छब्बीस, ठीक है। अब यहाँ पे जो पावर है यार इसको ब्रेक करो, ठीक है, यूजिंग एक्सपोनेंट का जो भी रूल है, तो फाइव का पावर एक्स डॉट फाइव का पावर वन हो जाएगा प्लस फाइव का पावर टू डॉट फाइव का पावर माइनस एक्स हो जाएगा is equal to one twenty six, ठीक है। तो यहाँ पे फाइव का पावर एक्स दिख रहा है और ये फाइव का पावर वन, तो ये हो गया फाइव इंटू फाइव का पावर एक्स प्लस फाइव का पावर टू, ये बन गया ट्वेंटी फाइव, और ये फाइव का पावर माइनस एक्स है तो ये डिनोमिनेटर में जाके बन जाएगा फाइव का पावर एक्स, ठीक है, is equal to one twenty six. अब देखो यहाँ भी फाइव का पावर एक्स दिख रहा है, यहाँ भी फाइव का पावर एक्स, तो थोड़ी देर के लिए हम लोग क्या करेंगे यार, लेट फाइव का power x is equal to y, थोड़ी देर के लिए इसको वाई एज्यूम करो, थोड़ी देर के लिए क्या बन जाएगा five y plus twenty five y is equal to one twenty six. अब सॉल्व कर लो यार, जैसे सॉल्व किया जाता है वाई का वैल्यू निकाल लो, वाई का जो वैल्यू आएगा वापस से लाके यहाँ पे पुट कर देना, तो ये बन जाएगा five y square plus twenty five upon y is equal to one twenty six. Cross multiply करेंगे, five y square plus twenty five is equal to one twenty six y, ठीक है। फिर ये हो जाएगा five y square minus one twenty six y plus twenty five is equal to zero. अब मिडिल टर्म स्प्लिट करो यार, तो फाइव वाई स्क्वायर पच्चीस एक सौ पच्चीस, ये फाइव इंटू ट्वेंटी फाइव करेंगे तो हो जाएगा एक सौ पच्चीस, तो minus one twenty five y minus y plus twenty five is equal to zero, ठीक है। फाइव कॉमन आ गया, फाइव वाई, तो यहाँ पे बच गया वाई माइनस ट्वेंटी फाइव, और यहाँ पे माइनस वन कॉमन आ जाएगा तो वाई माइनस ट्वेंटी फाइव यहाँ भी आ गया इज इक्वल टू जीरो, तो वाई माइनस ट्वेंटी फाइव एक ब्रैकेट में और फाइव वाई माइनस वन आ गया एक ब्रैकेट में, ठीक है। इसके आगे इंडिविजुअली दोनों को जीरो से इक्वेट कर देंगे अब हम लोग, तो ये हो जाएगा y minus twenty five is equal to zero और five y minus one is equal to zero, ये हो गया y is equal to twenty five और ये y is equal to one by five. Y हमने किसको एज्यूम किया था, y एज्यूम किया था यार फाइव का पावर x, तो वापस से हम लोग अब यहाँ पे y के प्लेस पे लिख देंगे फाइव का power x is equal to twenty five और यहाँ भी फाइव का power x is equal to one by five, ठीक है। अब देखो दोनों साइड बेस बना लो फाइव, फाइव का power x is equal to five का पावर टू और यहाँ पे हो गया फाइव का power x is equal to, इस फाइव को उठा के ऊपर लेके जाएंगे ये हो जाएगा फाइव का पावर माइनस वन। तो देखो दोनों साइड बेस बराबर हो गया तो पावर को इक्वेट कर लो, तो x is equal to हो गया टू या फिर x is equal to minus one, ठीक है। तो इस टाइप का यार जो भी क्वेश्चन है ये सारा, ये चारों क्वेश्चन, ये चारों क्वेश्चन इसी तरीके से बनेगा। अगर समझ में आ गया तो वीडियो पॉज करके या वीडियो बंद कर दो और ये सारा ये चारों क्वेश्चन खुद से बनाओ, ठीक है। देखो नेक्स्ट फोर्टी वन नंबर।
थ्री का power x plus two plus three का power minus x is equal to ten, ठीक है। सेम यहाँ भी हम लोग पावर को ब्रेक करेंगे तो थ्री का पावर एक्स डॉट थ्री का पावर टू प्लस थ्री का पावर जो माइनस एक्स इसको कर दो वन बाई थ्री का power x is equal to हो गया टेन। तो यहाँ भी थ्री का पावर एक्स दिख रहा है, यहाँ भी थ्री का पावर एक्स दिख रहा है, तो लेट थ्री का पावर एक्स इसको फिर से हम लोग एज्यूम करेंगे वाई। अब कोई स्टूडेंट बोल सकता है कि ये कैसे हो गया, ये कैसे ब्रेक हुआ, तो भाई इसका मतलब यार तुमने जूनियर क्लासेस में क्लास एट में एक्सपोनेंट नहीं पढ़ा हुआ है, तो भाई उसके लिए समझा देते हैं थोड़ा सा यहाँ पे शॉर्ट में शॉर्ट एक्सप्लेनेशन। ए का पावर एम इंटू ए का पावर एन रहता है, अगर बेस सेम होता है तो हम लोग पावर को ऐड कर देते हैं, इसके बदले लिखते हैं ए का पावर एम प्लस एन। तो अगर इस तरीके से दिखाई दे ए का पावर एम प्लस एन, तो उसको ब्रेक करके वापस से हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे यही लिखा हुआ था थ्री का पावर एक्स प्लस टू, तो इसको हम लोग लिख सकते हैं थ्री का पावर एक्स डॉट इंटू, मतलब यहाँ इंटू दो या डॉट दो और थ्री का पावर, ठीक है। अब अगर ये कंसेप्ट तुम्हें क्लियर नहीं तो ऑब्वियसली इतने कम टाइम में इतना शॉर्ट इंट्रो में तो यार तुम्हें ये नहीं समझ में आएगा, तो जाके यार तुम क्लास एट की कोई वीडियो देखना जहाँ पे इस टाइप का क्लास एट का एक्सपोनेंट वाला चैप्टर पढ़ना, ठीक है। हम लोग आगे कंटिन्यू करते हैं। यहाँ पे थ्री एक्स को हम एज्यूम करेंगे वाई, तो थ्री का स्क्वायर ये तो बन गया नाइन, ये y plus one by y is equal to ten, ठीक है। ये बन जाएगा nine y square plus y upon y is equal to ten, nine y square plus y is equal to ten y हो गया, ये टेन वाई इधर आके माइनस हो जाएगा, nine y square minus ten y plus, क्या मिस्टेक हुआ, सॉरी ये वन था यार, nine y square minus ten y plus one is equal to zero, तो नाइन इंटू वन नाइन, तो मिडिल टर्म स्प्लिट कर लेंगे, minus nine y minus y plus one is equal to zero यहाँ पे, ठीक है। तो नाइन वाई कॉमन आ गया तो बच गया वाई माइनस वन, और यहाँ पे माइनस कॉमन आ गया तो बच गया y minus one is equal to zero. तो y माइनस वन आ गया एक ब्रैकेट में और नाइन वाई माइनस वन आ गया ये एक ब्रैकेट में। तो अब इन दोनों को फर्दर तुम जीरो से इक्वेट कर लो, y का दो वैल्यू आ जाएगा, y का जो भी वैल्यू आएगा उसको वापस से रिप्लेस कर देना थ्री का पावर x से। तो यहाँ से आ गया y is equal to one और y is equal to one by nine, ठीक है। अब देखो y क्या था, थ्री का power x is equal to one और थ्री का power x is equal to one by nine. अब देखो x का वैल्यू हमें चाहिए, x कहाँ है, पावर में, तो x का वैल्यू कैसे मिलेगा, दोनों साइड का बेस इक्वल करो। तो यहाँ पे वन को हम लोग थ्री कैसे बनाएं, तो हम लोग लिख सकते हैं थ्री का power x is equal to three का पावर जीरो, थ्री का पावर जीरो यार क्या होता है वन, इनफैक्ट किसी भी नंबर का पावर जीरो क्या होता है वन। तो हम लोग यहाँ पे चाहिए था थ्री चाहिए था, बेस थ्री बनाना था, तो वन के बदले हमने लिखा थ्री का पावर जीरो और यहाँ पे थ्री का power x is equal to one by three का पावर टू हो गया और थ्री का power x is equal to three का पावर माइनस टू हो जाएगा। तो यहाँ से एक्स का वैल्यू आ जाएगा माइनस टू और यहाँ से एक्स का वैल्यू आ जाएगा x is equal to zero.
ठीक है। आई होप कि यार समझ में आ रहा होगा, ऐसा भी कुछ नहीं है इसमें कि नहीं समझ में आने वाली कोई बात नहीं है, ठीक है। इसके बाद देखो यार नेक्स्ट क्वेश्चन स्किप कर सकते हो यार वीडियो में, बाकी ये दो क्वेश्चन तुम खुद से कर लो या इसको भी चलो कर देते हैं। फोर का पावर एक्स प्लस वन पूरा पूरा नहीं आधा आधा कर देते हैं सॉल्व। फोर का power one minus x is equal to ten, तो यहाँ भी पावर को ब्रेक करेंगे तो फोर का पावर एक्स डॉट फोर का पावर वन प्लस फोर का पावर वन डॉट फोर का power minus x is equal to ten, तो फोर का पावर एक्स डॉट फोर का पावर वन मतलब ये क्या हो गया इंटू फोर और प्लस फोर बाई ये फोर और ये बन गया नीचे जा, नीचे चला जाएगा फोर का power x is equal to ten. Four का पावर एक्स को यार एज्यूम कर लो वाई, तो वाई और ये हो गया four y plus four by y is equal to ten. बाकी जैसे सॉल्व किया था यार हमने वैसे सॉल्व कर लेना इसको, ठीक है। और इसके बाद हाँ क्वेश्चन नंबर देखो फोर्टी थ्री, फोर्टी थ्री देखो, टू का power two x minus three into two का power x plus two plus thirty two is equal to zero. देखो यहाँ पे ब्रेक करेंगे तो देखो यहाँ तो ब्रेक करने लायक कुछ नहीं है, ये टू इंटू एक्स लिखा हुआ है, तो हम लोग क्या कर सकते हैं, देखो यहाँ से डिसाइड होगा माइनस थ्री इंटू टू का पावर एक्स डॉट टू का पावर टू, ठीक है, plus thirty two is equal to zero. और तीनों ही टर्म प्रोडक्ट में है तो ये ब्रैकेट हमें देने की कोई ज़रूरत नहीं थी, ठीक है। हाँ अगर यहाँ बीच में प्लस होता तब ब्रैकेट देना रहता। हाँ और एक बात का ध्यान देना है कि इसको ब्रेक करते वक्त कोई बच्चा गलती से यहाँ बीच में प्लस मत लिख देना, ठीक है। अब देखो यहाँ पे टू का पावर एक्स है और यहाँ टू का पावर टू है, तो हम लोग इसको ऐसे लिख सकते हैं टू का पावर एक्स और इसका पावर टू। अब ये सब यार कैसे लिखा, बेसिक एक्सपोनेंट का रूल है यार, ठीक है। क्या रूल है, ए का पावर एम और उसका पावर एन हो, पावर पे पावर तो हम लोग क्या करते हैं इसको मल्टीप्लाई हो जाता है ना, ये हो जाता है ए का पावर एम इंटू एन, ठीक है। तो वही चीज़ हमने यहाँ पे किया, टू एक्स था तो इस तरीके से इसको लिख लिया। अब देखो यहाँ भी दिख रहा है टू का पावर एक्स और यहाँ भी टू का पावर एक्स, तो थोड़ी देर के लिए लेट टू का पावर एक्स को हम एज्यूम कर लेंगे वाई, तो ये बन जाएगा वाई का स्क्वायर माइनस थ्री, ये बन जाएगा वाई और टू का पावर टू ये बन गया four plus thirty two is equal to zero, ठीक है। तो वाई स्क्वायर चार तीन बारह minus twelve y plus thirty two is equal to zero. बाकी आगे जैसे सॉल्व किया जाता है सॉल्व कर लेना, वाई का वैल्यू निकाल लेना, वाई का जो भी वैल्यू आएगा उसको टू का पावर एक्स से इक्वेट करके सॉल्व कर लेना, ठीक है। अब एक और देखो यार क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर इस वीडियो में देख लो, और फोर्टी फाइव को हम लोग सेपरेट वीडियो में करेंगे। फोर्टी फोर नंबर देखो, x plus one by x is equal to twenty five whole one by twenty five, ये दोनों क्वेश्चन आर डी शर्मा बुक का है, ठीक है। तो ये वाला तो यार सिंपल है, फोर्टी फोर, फोर्टी फाइव थोड़ा सा लेंदी हो सकता है, ठीक है।
ये हो जाएगा x square plus one by x is equal to twenty five into twenty five छः सौ पच्चीस और एक छः सौ छब्बीस बाई पच्चीस, ठीक है। क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे तो twenty five x square plus twenty five is equal to छः सौ छब्बीस, यहाँ पे छः सौ छब्बीस एक्स, ठीक है। फिर ये हो गया twenty five x square minus छः सौ छब्बीस x plus twenty five is equal to zero, और यहाँ पे मिडिल टर्म स्प्लिट कर लो तो twenty five x square minus छः सौ पच्चीस x minus x plus twenty five is equal to zero. देखो इन दोनों को हमने मल्टीप्लाई किया, पच्चीस इंटू पच्चीस क्या आ जाएगा छः सौ पच्चीस, ठीक है। तो इसको हमने मिडिल टर्म स्प्लिट किया, छः सौ पच्चीस और एक मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा। अब इन दोनों में कॉमन निकल गया, ट्वेंटी फाइव एक्स कॉमन निकल गया, ये बच गया एक्स माइनस ट्वेंटी फाइव, और यहाँ पे माइनस साइन कॉमन आ गया तो एक्स माइनस ट्वेंटी फाइव हो गया इज इक्वल टू जीरो। तो एक्स माइनस ट्वेंटी फाइव आ गया एक ब्रैकेट में और twenty five x minus one ये आ गया एक ब्रैकेट में, तो x is equal to twenty five और x is equal to one by twenty five, ठीक है। तो ठीक है यहाँ तक, और नेक्स्ट यार फोर्टी फाइव को हम लोग करते हैं सेपरेट वीडियो में, इस वीडियो को यहीं पे करते हैं ब्रेक।